Hi everyone, welcome to ProFound IAS DNA. आशा करते हैं आप लोग बहुत बेहतरीन से होंगे। I hope you all are fit and fine. आज के इस डीएनए में हम बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स के बारे में कवर करने वाले हैं, जैसे कि हम लोगों ने आ, कवर करना है आ, जो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का जो केस चल रहा है अभी, उसके बारे में कुछ आ, एक हमारे डीजी साहब हैं छत्तीसगढ़ के, उन्होंने एक आर्टिकल लिखा है, तो कुछ बातें उसमें इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। दूसरा जो बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो इसमें कवर किया गया है वो है related to you know Higgs boson वगैरह जो पार्टिकल्स होते हैं, हिग्स बोसन पार्टिकल, उसमें उसके डिके पार्टिकल्स मिले हैं, तो उससे रिलेटेड कुछ आर्टिकल्स हैं, कुछ अदर एडिटोरियल हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप बने रहिए इस डीएनए में शुरुआत से लेके अंत तक। मैं Prakash Kumar ProFound IAS में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। चलिए शुरू करते हैं सिक्स जून 2023 के डीएनए को। अच्छा, जब भी हम डीएनए स्टार्ट करते हैं तो ProFound IAS के जो इनिशिएटिव्स हैं उसके बारे में जरूर डिस्कस करते हैं। तो चलिए, जो पहला इनिशिएटिव हम लोगों ने, आ, मैं शुरुआत से बताता हूँ कि इसमें क्या है। Comprehensive course for UPSC mains mission to 500 plus start हुआ है, जिसमें इंडियन एंड वर्ल्ड हिस्ट्री है, पोस्ट इंडिपेंडेंस है, आर्ट एंड कल्चर है, पॉलिटी एंड गवर्नेंस है, Science & Technology है, इंटरनेशनल रिलेशंस है, इंटरनल सिक्योरिटी है, Ethics एप्टीट्यूड एंड इंटेग्रिटी है, आंसर राइटिंग कोर्स है, गुरुकुल अभ्यास करके हमारे यहाँ एक प्रैक्टिस होता है। इसमें हम लोग क्या करते हैं कि आ, आपको कम से कम 15 से 16 दिन कोचिंग में ही रखते हैं और फिर जो है आपसे मतलब 24 आवर आप मेरी निगरानी के अंदर रहते हैं, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि सोते नहीं हैं, हम सोते हैं तो उसका टाइम होता है, ठीक है। आप मेरे कांस्टेंट मॉनिटरिंग के अंदर रहेंगे। सिमिलरली Foundation Course चल रहा है हमारा UPSC 2024-25 के लिए, 1 ईयर कंप्लीट कोर्स है, कंप्लीट कवरेज आपको प्रीलिम्स एंड मेंस के लिए मिलेगा, quality answer writing, quality test series, MCQ questions, essay answer writing practice, सब कुछ है इसमें, ठीक है। 1 ईयर कंप्लीट कोर्स है ये। इसके अलावा UPSC Geography Optional 2024-25 का हो रहा है। हमारा टारगेट भाई साहब 250 200 नहीं है, 300 प्लस लाना है, समझ में आ रहा है, क्योंकि उसके बिना सिलेक्शन नहीं होगा हमारा, ठीक है। तो कंप्लीट कवरेज मिलेगा पेपर 1 एंड 2 का, mapping practice, comprehensive coverage of physical and human geography, answer writing practice to score 300 plus, regular test series होगा, रेगुलर टेस्ट होता रहता है हमारे यहाँ। तो ये सारी बातें हमारे यहाँ हैं। चलिए शुरू करते हैं अपने आज के इस एडिटोरियल एनालिसिस को। देखिए भाई साहब, ये आर के विज है, is a former director general of police of Chhattisgarh. इन्होंने ये आर्टिकल लिखा है। ये क्या कहना चाहते हैं जरा समझने की कोशिश कीजिए। अब एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में ये जीएस पेपर 2 और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वालों के लिए थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट होगा। कुछ चीज़ें जो है, कुछ चीज़ें इसमें लीगल एंगल बहुत सारा इसमें उन्होंने बताया है, लेकिन फिर भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। देखिए इन्होंने क्या कहा है, थोड़ा शुरुआत से बैकग्राउंड लेते हुए मैं समझा समझाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। देखिए, एक रूलिंग पार्टी के बीजेपी जो है उनके एक एमपी हैं जिनका नाम है आ, जो बृजभूषण शरण सिंह, ठीक है। उन पर यह वो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के जो थे वो प्रेसिडेंट हैं, ठीक है, थे नहीं है, ठीक। अभी क्या हुआ है कि उन पर आ, कुछ माइनर रेसलर्स ने जो है वो एक्यूज़ किया है कि उन्होंने सेक्सुअली एक्सप्लॉइट किया है इनको, ठीक। तो अब ये हुआ है कि ये लोग प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिए हैं। जितने भी आपके जो ये फीमेल रेसलर्स थी उनमें से सभी लोगों ने प्रोटेस्ट शुरू करना करना शुरू कर दिया। इवन साक्षी मलिक, आपको पता होगा कि वो खुद बहुत बड़ी रेसलर रह चुकी हैं, तो आ, अभी भी उन्होंने कई सारे मेडल्स जीते हैं, तो वो भी इस, आ, इस मूवमेंट में, इस प्रोटेस्ट में पार्टिसिपेट किए हैं। बहुत सारे जो है लोकल ऑर्गेनाइजेशंस, फार्मर ऑर्गेनाइजेशंस, उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया है। तो ये चल रहा है प्रोटेस्ट, ठीक है। अब सवाल उठता है कि इसमें कौन-कौन से लीगल एंगल हैं, ठीक। तो अब सबसे पहली बात जो है प्रोटेस्ट में डिमांड ये है कि भैया ऐसा है, जो ये जो ये एमपी हैं बृजभूषण साहब को, इनको आप अरेस्ट करिए। पहला प्रोटेस्ट का डिमांड ये है कि भैया इनको अरेस्ट करिए। दूसरी इनको इनकी शिकायत यह है कि जो दिल्ली पुलिस है वो बेसिकली इनके इन्वेस्टिगेशन में जो है वो उतनी ज़्यादा फुर्ती नहीं दिखा रही है, मतलब इतना ज़्यादा एक्सपेडाइट मैनर में जो है इन्वेस्टिगेशन नहीं चल रहा है। एक तो दूसरा इनका ये बेसिकली जो है इनका प्रोटेस्ट करने का मेन जो एजेंडा है वो ये है। तीसरी बात ये क्या कह रहे हैं कि बेसिकली इनको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए, ये चाहते हैं ये इनको रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट के पोस्ट से हटाया जाए, इन पर एक्शन लिया जाए, यही सब सारी बातें हैं। तो इस एडिटोरियल में उनके कुछ लीगल एस्पेक्ट्स के बारे में कवर किया गया है। सबसे पहले जो इन्होंने कवर किया है वो ये कहा है कि इन पर एलिगेशन क्या क्या है। तो इन पर सबसे पहली बात, चूंकि इन्होंने माइनर चाइल्ड पर, माइनर जो रेसलर्स थे उन पर सेक्सुअल अब्यूज़ किया है, तो इन पर सबसे पहला जो एक्ट एक्ट इन पर इम्पोज होगा वो होगा protection of children from sexual offences act, POCSO जिसको कहते हैं, ठीक है। अगर आपने पॉक्सो के बारे में नहीं पढ़ा है तो आप ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि मैं 110% श्योर हूँ कि इस पर एक सवाल आ रहा है इस बार यूपीएससी में, मेंस में तो आ ही रहा है, ये ध्यान रखिएगा। समझ में आ रहा है आपको। इसके अलावा कुछ relevant section of the IPC है जिसमें outraging the modesty of the women है, सेक्सुअल हैरेसमेंट, इनके जो धाराएं हैं इनके ऊपर लगेंगी, आगे जाकर उन पर डिस्कस किया गया है, ठीक। इसके अलावा सबसे पहला एलिगेशन ये है, सम ऑफ द एलिगेशन क्या है वो ये है कि सर जी ध्यान सुनिएगा, मैं थोड़ा सा इसको जो बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको चीज़ें क्लियर नजर आएंगी। सबसे पहला एलिगेशन इनके सामने ये है कि भाई साहब की जो एफआईआर लिखा गया वो लेट लिखा गया, लॉजिंग द कंप्लेंट जो था वो बाय द पुलिस जो था वो थोड़ा सा जो है लेट लिखा गया, उतना जल्दी नहीं लिखा गया। समझ में आ गया? तो इन्होंने बोला है कि अ-, अगर हम बात करें सुप्रीम कोर्ट का तो उसमें Lalita Kumari versus government of Uttar Pradesh का एक केस है, उसमें ये लिखा गया है कि अगर मान लीजिए कि अगर कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस है, अब आपको पता, आपको, आ, पता होना चाहिए कि कॉग्निजेबल ऑफेंस होता क्या है, ठीक है, कॉग्निजेबल नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस, और दूसरा क्या होता है कंपाउंडेबल नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस। तो कॉग्निजेबल ऑफेंस क्या होता है कि जिसमें आप बिना, आप मुझे बताना कमेंट सेक्शन में कि क्या ये सही है कि बिना वारंट के आप अरेस्ट कर सकते हो, क्या ये कॉग्निजेबल ऑफेंस है? मेरे को बताना कॉग्निजेबल ऑफेंस है होता क्या है, ठीक है। फिर हम इसको, आ, मैं आपको कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करेंगे कि जो आपने बताया वो सही बताया कि नहीं बताया, ठीक है। तो ऐसे कोई भी कॉग्निजेबल ऑफेंस जो है वो मान लीजिए कि, आ, अगर कोई कं-, होता है cognizable offence, in that case ऐसा बोला जाता है कि, आ, जो भी रिपोर्टिंग वगैरह है वो विद इन थ्री मंथ हो जाना चाहिए अकॉर्डिंग टू उत्तर प्रदेश, ये ललिता कुमारी वर्सेस उत्तर प्रदेश केस, ये ध्यान रखिए। Mere delay in the F I R is no ground to discard the prosecution story. ऐसा डिले की वजह से आप ये नहीं कह सकते कि प्रोसिक्यूशन का पूरा चीज़ ही खत्म हो गया है, ये नहीं कर सकते। तो पहली बात तो इन्होंने ये बोला है। दूसरी बात ये बोला है कि भाई दिल्ली पुलिस जो है वो प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करने में डिले कर रही है, रजिस्ट्रेशन ऑफ एफ आई आर में डिले करी है, इनकी ये सारी प्रॉब्लम इन्होंने बताया है। समझ में आ गया आपको? तो ये सारी बातें हम लोगों ने समझा। अब इन्होंने क्या बोला है कि ध्यान सुनिएगा, तो ये सारी बातें कि भाई दिल्ली पुलिस जो है एफआईआर नहीं ठीक से लिख रही है, दिल्ली पुलिस जो है वो इन्वेस्टिगेशन में डिले कर रही है, ये सारी बातें अरेस्ट नहीं कर रही है, ये भी मुद्दा है प्रोटेस्ट का। तो इन्होंने ये कहा कि देखिए सर, आ, सबसे पहली बात तो ज़रा समझने की कोशिश कीजिए कि नार्को एनालिसिस हो सकता है कि नहीं, या कोई साइंटिफिक टेस्ट होता, हो सकता है कि नहीं। तो इन्होंने बोला आप नार्को एनालिसिस कर भी लेंगे ना, क्योंकि नार्को एनालिसिस दोनों पार्टी तैयार है, जो माइनर है वो भी करने को तैयार है और जो एमपी है वो भी कह रहे हैं कि हमारा भी कर लो, हमने नहीं किया कोई सेक्सुअल अब्यूज़। तो वो कह रहे हैं कि देखिए narco analysis admissible in the court तो है नहीं, तो कोई एविडेंस तो कलेक्ट करेगा नहीं, point number one. Point number two ये कह रहे हैं कि नार्को एनालिसिस जो होता है उसका मेन पर्पस ये होता है, ब्रेन मैपिंग नार्को एनालिसिस इस का कि इन्वेस्टिगेशन में आ, सही रास्ता मिल सके, वो बेसिकली डायरेक्टिव नेचर का होता है नार्को एनालिसिस। तो ये क्या कह रहे हैं कि आपको कि नार्को एनालिसिस जो अगर कर, करते भी हैं आप हैं तो इनकी बहुत ज़्यादा क्रेडिबिलिटी नहीं है। हाँ, इनके बेसिस पर आप जो है ट्रूथफुलनेस ऑफ द एलिगेशंस के बारे में पता कर सकते हैं और इन्वेस्टिगेशन में आपको मदद मिल सकती है, ये इन्होंने बोला है। लेकिन एज एन एविडेंस मतलब कि नहीं होता है परमिसिबल। अगर मान लो कि एक्यूज ने मान भी लिया कि हाँ भाई हमने सेक्सुअली अब्यूज़ किया है, तो वो एडमिसिबल तो होगा नहीं। एडमिसिबल हमेशा वही विटनेस या वही चीज़ें की जाती हैं जो कोर्ट ऑफ लॉ के जज के सामने जो बात बोली जाती है वही एडमिसिबल होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। एक और बात, जब वो एज एन एविडेंस कलेक्ट ही नहीं होगा तो करके भी कोई फ़ायदा नहीं है, बस आपको इन्वेस्टिगेशन में तो थोड़ी बहुत मदद मिलनी है, ये होगा। एक और बात, हमेशा नार्को एनालिसिस जो किया जाता है वो एक्यूज का किया जाता है, विटनेस का किया जाता है, समझ में आ रहा है। ये जो, जो वे जो माइनर रेसलर है उनका नहीं किया जाएगा नार्को एनालिसिस। तो ये एक बात इन्होंने कहा है। दूसरी बात हुआ जो बार बार जो आप अरेस्ट की बात कर रहे हैं ना, ये कह रहे हैं कि अरेस्ट बहुत ज़्यादा मतलब यहाँ पे मायने नहीं रख रहा है। देखो क्यों मायने नहीं रख, मतलब अरेस्ट होना कोई ज़रूरी नहीं है। इन्होंने बोला है क्या कि जो सेक्सुअल असॉल्ट किया जा रहा है एट द वर्क प्लेस, उसमें सेक्शन 8 का प्रोविजन यहाँ पर अप्लाई होता है। ध्यान से सुनिएगा, सेक्सुअल जो आपका असॉल्ट किया जा रहा है उसमें सेक्शन 8 का प्रोविजन यहाँ पे अट्रैक्ट हो रहा है। पॉइंट नंबर 1, पॉइंट मतलब sexual assault at the work place में सेक्शन 8 का प्रोविजन यहाँ अट्रैक्ट हो रहा है। दूसरा प्रोविजन बोला इन्होंने section ten of the prevention of aggrieved sexual assault act, वो हो रहा है। Section 12 of the sexual harassment जो है पॉक्सो एक्ट, वो अट्रैक्ट हो रहा है। इन्होंने 35(4 बोला outraging the modesty of the women, 354 A sexual harassment. तो ये सारे प्रोविजन इस पे अप्लाई हो रहे हैं, ठीक है। ये जो बृजभूषण साहब है, तो बृजभूषण जी के ऊपर जो ये सारे प्रोविजन अप्लाई किए जा रहे हैं, ये कह रहे हैं इनमें से कोई भी ऐसा नहीं है कि जिसके ऊपर इमीडिएट अरेस्ट की बात करी जाए। देखो, in none of these sections the punishment is more than the 7 years of the imprisonment, 7 साल से ज़्यादा नहीं है, तो इमीडिएट अरेस्ट की बात यहाँ पे आती नहीं है। Point number 1। Point number 2, इतना इमीडिएट अरेस्ट करने से क्या फ़ायदा? बेहतर है कि पुलिस जल्दी से जल्दी, लोग ज़्यादातर प्रोटेस्टर ये कह रहे हैं कि इनको अरेस्ट करिए, इनको अरेस्ट करिए, वो कह रहे हैं कि सर जी अरेस्ट हो जाएंगे, सबसे पहले पुलिस को इन्वेस्टिगेट कर लेने दीजिए, समझ में आ रहा है। अगर वो चीज़ें ये आर्टि ये ऑथर कह रहे हैं ये बात कि पुलिस को अपना काम कर लेने दीजिए, अगर जल्दी से जल्दी अगर एक्सपेडाइट मैनर में चार्जशीट तैयार होकर अगर सामने आ जाता है तो अगर जुडिशरी देख लेगी तो फिर वो अरेस्ट भी हो जाएंगे। तो यहाँ पर इसका एक काउंटर आर्ग्यूमेंट ये भी दिया जाता है कि भाई जो एक्यूज्ड है वो बहुत इन्फ्लुएंशियल पर्सन है, वो कहीं मैनिपुलेट ना करने लग जाए चीज़ों को। तो ये भी एक आर्गूमेंट दिया जा रहा है कि दोनों तरफ से, कहने का मतलब कि दोनों तरफ से अपने अपने मतलब आर्गूमेंट आ रहे हैं। इन्होंने बोला ही है साफ साफ कि भाई साहब देखिए ऐसा है कि दिल्ली पुलिस को चाहिए कि तुरंत के तुरंत जो है जल्दी से जल्दी आ, इस मैटर को इन्वेस्टिगेट करें, चार्जशीट फ्रेम करें और कोर्ट के सामने रखें, समझ में। On the other hand victims जो है if not satisfied with the progress of the cases may also approach to the Delhi High Court. तो दिल्ली हाई कोर्ट जा सकती है अगर वो सेटिस्फाइड नहीं है अप्रोचेस ऑफ the courts पे, समझ में आ रहा है आपको कि नहीं। तो ये पूरा इस आर्टिकल में बताने की कोशिश की गई है। तो what are the point to be noted in this article? देखो point to be noted in this article क्या है, पॉइंट टू बी नोटेड, सबसे पहली बात आपको मालूम है कि सेक्सुअल हैरेसमेंट हुआ है, सेक्सुअल हैरेसमेंट हुआ है, पॉइंट नंबर 1। वो भी किसने किया है? एक इन्फ्लुएंशियल पर्सन में रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट ने किया है।
किया है, ये एलिगेशन लग रहा है, ठीक है। और किस पर किया है? माइनर पे किया गया है, माइनर रेसलर पे। तो इन पर बहुत सारे चार्जेस फ्रेम किए जाते हैं, जैसे कि पॉक्सो का एक्ट भी लग रहा है इनके ऊपर, ठीक। इसके अलावा और क्या लग रहा है? आईपीसी के कई सारे section, modesty of outraging modesty of the women और सेक्सुअल हैरेसमेंट के प्रोविजंस इस इन पे लगते हैं। अब दिल्ली पुलिस को चाहिए कि भैया जल्दी से जल्दी इन्वेस्टिगेट करें, इन्वेस्टिगेट करें, ठीक है, है ना, और अपना जो प्रीलिमिनरी जो उनका जो चार्जशीट वगैरह है वो सब पेश करे हाई कोर्ट के मतलब कि कोर्ट के सामने, और कोर्ट के सामने जो एविडेंसेस होंगे वही एडमिसिबल नेचर के माने जाएंगे, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये सारी बातें इन्होंने आपके सामने करी है। इन्होंने कहा है कि देखिए अगर ये विमेन परसिस्टेंटली प्रोटेस्ट कर रही हैं तो ज़रूर इनमें कोई ना कोई सब्सटेंस है, ऐसे कोई परसिस्टेंटली नहीं, परसिस्टेंटली नहीं मतलब कि प्रोटेस्ट करता है, ये बात ध्यान रखिएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं? तो ये सारी बातें आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा इससे क्वेश्चन ही बन सकता है। आप इससे बोल सकते हैं कि एग्जामिन, एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि examine, examine the, uh, the, the, uh, the issues, issues in the policing of India, in the police administration in India of India, can, should, should the, the <coughs> should the, uh, investigation, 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 investigative function, function of police be separated, be separated from the, uh, from the law and order function, from the law and order function, function. 250 words और 15 मार्क्स। ठीक, आगे बढ़ते हैं। चलिए, in the short term stabilize the line of actual control. देखिए सर, ये दो लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक सबसे पहला जो जीएस पेपर 3 का प्रिपरेशन कर रहे हैं, स्पेशली इंटरनल सिक्योरिटी में, और दूसरा जो पीएसआईआर वाले हैं, उन दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये आर्टिकल क्या कह रहा है समझने की कोशिश कीजिए। आपको पता होगा कि इंडिया और चाइना के बीच में जो बॉर्डर है उसको हम लोग लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहते हैं। अगर आपने देखा हो तो कुछ ऐसा होता है, ये आपने ऐसा देखा होगा, तो ऐसे करके एक लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल करके आता है। ये एरिया, ये एरिया, ये जो लाइन है आपका, ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, ठीक है, जो कहीं ना कहीं अक्साई चिन को जो है, अक्साई चिन को इंडिया से सेपरेट करता है वो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। इसे टेम्पोररी लाइन बॉर्डर नहीं बोल सकते आप इसको। देखिए सारी प्रॉब्लम क्या है, अगर आपने गौर किया होगा पिछले दो सालों में, एक बार तो क्राइसिस हमने डोकलाम में देखा है जो तीन चार साल पहले हुआ था, और अभी कुछ दिन पहले हमने गलवान में देखा। फ्रिक्वेंट क्लैशेस नज़र आता है आपको, ठीक है। उसका सबसे बड़ा कारण है कि चाइना जो है उसमें चाइना की एक पॉलिसी है जिसको कहते हैं फिंगर एंड पाम पॉलिसी। इसको क्या बोलते हैं? Palm and finger policy, palm and finger policy. अगर आपको पता हो तो आप मुझे जो है कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि what do you mean by palm and finger policy. Palm और फिंगर पॉलिसी से आपको क्या समझते हैं? देखिए क्या है ये, अभी आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, बताना, तब तक मैं ही बता देता हूँ। देखिए क्या है कि पाम का मतलब होता है तिब्बत को वो पाम समझती है, और फिंगर मतलब होता है कि फाइव फिंगर है तो पांच जगह को, जैसे कि अक्साई चिन, लद्दाख, इसके अलावा मतलब कि to some part of the Afghanistan, some part of the Sikkim, कुछ कुछ पार्ट मिला के पांच पार्ट बनते हैं, पांच फिंगर्स बनते हैं, और तिब्बत को वो पाम समझती है। वो ये कहती है कि हमारा फ्यूचर स्ट्रेटजी ये है कि हम पाम के साथ पांचों के पांचों फिंगर जो मैंने बताए हैं, जो जो रीजन्स अफगानिस्तान, लद्दाख, सॉरी अरुणाचल प्रदेश, लद्दाख, इनको भी जो है अपने अंदर लेना है। समझ में आ रहा है? इनका ये मेन पॉलिसी है। अब आपको समझना पड़ेगा कि क्या चीज़ है। अब इनको लद्दाख चाहिए और इनको चाहिए क्या, अब अरुणाचल प्रदेश, समझ में आ रहा है? इसके लिए ये हमेशा एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी अपनाते हैं। इसके लिए हमेशा ये क्या करेंगे, बॉर्डर पर टेंशन। इनकी एक पॉलिसी है कि दो कदम अंदर जाना और एक कदम पीछे हटना, ताकि हमारा जो नेट आउट माइग्रेशन है वो बॉर्डर का जो शिफ्टिंग है वो टूवर्ड्स इंडिया ही रहे। समझ में आ रहा है? ये बहुत चाइनी, चाइना की जो है ये ड्रैकोनियन पॉलिसी है। अब ऐसा है, इन्होंने कहा है कि अक्सर miscalculation, misconception on because of the expansionist policy of the China, अक्सर ऐसा होता है कि ये लोग क्या करते हैं कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के अगेंस्ट हमेशा जो है इंस्टेबिलिटी बनी रहती है, हमेशा लड़ाई का सिचुएशन बना रहता है। आप अक्सर जाएंगे तो वहाँ पे कभी ना कभी कोई ना कोई लड़ाई चलता रहता है, वहाँ पे कोई भी ना कोई पोस्ट बना रहता है। अब इसका क्या सोल्यूशन है? इन्होंने बोला है कि बहुत सोल्यूशन कोशिश करने की कोशिश की गई, कई सारे आर्टिकल एंड अग्रीमेंट किए गए, कई सारे, समझ में आ रहा, लेकिन ये जितने भी आर्टिकल एंड अग्रीमेंट किए गए ये सभी इनएडिक्वेट है। इन्होंने कहा है अब तक चार अग्रीमेंट किए जा चुके हैं। इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा अब तक हम लोग चार अग्रीमेंट कर चुके हैं, 1993, 1996, 2005, 2013, लेकिन टेंशन इनका कभी भी कम नहीं हुआ। इन अग्रीमेंट को ठीक से ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट ही नहीं किया गया। इन पूरे एग्रीमेंट में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि हम ये समझते हैं कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो है वो प्रॉपरली डिवाइडेड है, जबकि वो गलत है। हमारा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल और उनका लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जिसे हम एक ही लाइन मान रहे हैं वो है नहीं।
वो कुछ और इंटरप्रेट करते हैं, हम कुछ और इंटरप्रेट करते हैं और इस वजह से कंफ्लिक्ट क्रिएट होता है। समझ में आ रहा है? तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि दोनों पार्टी एक साथ बैठे और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को प्रॉपरली डिमार्केट करें। ठीक, इसके अलावा 2015 में एक बॉर्डर पर्सनल मीटिंग की बात कही गई। 3488 किलोमीटर का long line of actual control है, जिसमें केवल चार बॉर्डर पर्सनल मीटिंग है, वहाँ पर भी ठीक से मीटिंग नहीं होती है। बॉर्डर पर्सनल मीटिंग का मतलब हुआ कि एक उस तरफ के लोग आएंगे चाइना की तरफ से, एक हमारी तरफ से लोग आएंगे, आपस में मिलेंगे, आपस में किस तरीके से बॉर्डर में आप मतलब कि स्टेबिलिटी मेंटेन करनी है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। लिपुलेख पॉइंट और बहुत सारे पॉइंट है जहाँ पर है ये, लेकिन अभी तक ठीक से इसका कहीं पर भी जो है एस्टेब्लिश नहीं हुआ, कई जगह पर तो एस्टेब्लिश ही नहीं हुआ है। तो पॉजिटिव ऑफ बीएमपी पॉइंट होने की वजह से क्या हो रहा है कि constructive engagement between the party नहीं होता है और कई बार बॉर्डर जो डिस्प्यूट होता है वो एस्केलेट हो जाता है। समझ में आ रहा है आपको? ये ध्यान रखिएगा। इस समझ में आया? और चूंकि दोनों फोर्सेस के दोनों के तरफ से लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल अलग अलग है, तो वो अपनी तरफ से फोर्स डिप्लॉय करते हैं, हम अपनी तरफ से डिप्लॉय करते हैं, तो दोनों में कई बार कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है। समझ रहे हो बातों की नहीं? तो ज़रूरी है कि दोनों पार्टी आपस में बॉर्डर मीटिंग पॉइंट्स पर डिस्कस करें। आप समझ में आ रहा है? दोनों आपस में आ, अपने म्यूचुअली अग्रीमेंट पॉइंट पर आएँ और डिमार्केट करें प्रॉपरली। जब बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो आपस में जाकर म्यूचुअली कंसेंसस के बेसिस पे काम करें, पर ऐसा देखने को नहीं मिलता है। समझ में आ रहा है? Salami slicing tactics of the Chinese must be halted. समझ में आ गया? हर तरीके से जो उनके टैक्टिक्स हैं, तीन कदम आगे जाना, दो कदम पीछे आना, ये सब की चीज़ों को हमको हटाना पड़ेगा। Aggression is not only the reason for the rise of the line of actual control incidents. समझ में आ रहा है? The quantum jump of the surveillance technology. केवल अग्रेशन से काम नहीं हो रहा है कि वो बेसबॉल मार रहे हैं, हम बेसबॉल मार रहे हैं। वहाँ पे कई सारे ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर हुए हैं, वो भी पॉइंट ऑफ वरी है। वहाँ पे सर्विलेंस टेक्नोलॉजी आई हुई है, वहाँ पर कई बार बॉर्डर रोड्स बनाए गए हैं, ब्रिजेस बनाए गए, वो जो इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया गया है वो बहुत पॉइंट ऑफ जो है पॉइंट ऑफ वरी है। लेकिन इस आर्टिकल में जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट मेरे को लगा वो लगा इनका जो सोल्यूशन है। समझ में आ रहा है? सबसे पहला सोल्यूशन इन्होंने आपको क्या बोला कि convert the line of actual control into line of control. क्या है कि लाइन ऑफ कंट्रोल करिए पहली बात तो। इससे क्या होगा ना कि और प्रॉपर डिलीनिएट करिए मैप पर कि कौन सा जगह पर से ये लाइन ऑफ कंट्रोल जाता है। इससे क्या होगा कि जो बॉर्डर को लेकर कंफ्यूजन है वो ठीक नहीं होगा, मतलब वो ठीक हो जाएगा और, और आपका जो है ये जो फॉरवर्ड मार्च ऑफ द जो आर्मी पर्सनल रहता है वो नहीं होगा। दूसरी बात इन्होंने आपके सामने क्या करी है कि the disputed areas on the line of actual control can be threatened, can be treated as in no entry zones. जो डिस्प्यूटेड एरिया है वहाँ पे नो एंट्री जोन बना देना चाहिए। ऑल्टरनेटिवली बोथ साइड जो होना चाहिए should be allowed to patrol these areas.
जैसे मान लीजिए आपने गौर किया होगा कि जो नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया है उसको सेपरेट करने के लिए 98 डिग्री लैटिट्यूडनल लाइन है, तो उसके बीच में एक नो मिलिटराइजेशन जोन है, देखिएगा no man's no man's land करके है। वैसा ही जहाँ पे डिस्प्यूटेड है वहाँ पर आपको जो है वो एरिया को नो एंट्री जोन बना देना चाहिए, और जहाँ पेट्रोलिंग जो है वो म्यूचुअली एग्रीड नॉर्म्स के हिसाब से और म्यूचुअली एग्रीड फ्रीक्वेंसी के हिसाब से होना चाहिए। तीसरी बात जो इन्होंने कही है कि joint patrolling of the disputed area must also be explored. Joint patrolling करना चाहिए आपको, समझ में आ गया, बट मतलब डिस्प्यूटेड एरिया पर, और एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स को आपको अडॉप्ट करना चाहिए। लेकिन I have a confusion, I have a dispute in these, मतलब I have a reservation in these kind of you know solutions, specially the first one. इन्होंने बोला है कि convert the line of actual control into the line of control. I totally agree with this कि अगर आप लाइन ऑफ कंट्रोल कर देंगे और डिलीनिएट कर देंगे तो वो चीज़ें जो है रिजॉल्व हो जाएंगी, लेकिन वो होने ही नहीं देंगे। आप बात को समझने की कोशिश कीजिए। जो उनकी फिंगर एंड पाम पॉलिसी है ना, उसके तहत उनका एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी है, वो कभी भी बाउंड्री को सेटल होने ही नहीं देंगे। अगर वो सेटल हो जाएगा तो फिर सर जी जो है फिर वो उनकी पॉलिसी कैसे आगे बढ़ेगी। Point number one. Point number two, वो हमेशा इंडिया को ट्रबल प्रोवाइड करना चाहते हैं, हमेशा थोड़ा बहुत आपको अन, मतलब कि कोई ना कोई एडवर्सरी और किसी भी अदर आस्पेक्ट में लेकर आपको थोड़ा सा जो है अनसेटल करना चाहते हैं वो, ताकि आप जो है बहुत ज़्यादा आगे ना बढ़ें। समझ में आ रहा है? क्योंकि कोई भी नहीं चाहेगा कि मेरे नेबर में एक स्ट्रॉन्ग कंट्री रहे। तो इन सब चीज़ों के लेकर थोड़ा सा इशू नजर आ रहा है, लेकिन ठीक है, कुछ हमने डिस्कस किया वो इंपॉर्टेंट है। तो what are the point to be noted? तो पॉइंट टू बी नोटेड क्या है भाई यहाँ पर? पॉइंट टू बी नोटेड, पहला पॉइंट क्या है भाई कि हमने देखा कि इंडिया और चाइना का लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के अराउंड हमेशा डिस्प्यूटेड, डिस्प्यूट रहता है और अनसेटल्ड है, डिस्टर्ब्ड है, है ना। इसका एग्जाम्पल क्या है, हम लोगों ने देखा गलबन भी इसका एग्जाम्पल है, गलबन क्राइसिस। और दूसरा एग्जाम्पल हम लोगों ने दोकलाम को देखा, जो हम लोगों ने बूट मतलब इंडिया चाइना के बीच में हुआ था ओवर दी दोकलाम जो पर्टिकुलर एरिया है, ठीक है, दोकलाम क्राइसिस के फॉर्म में हम लोगों ने देखा है, ठीक है। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है दोनों, दोनों कंट्री के बीच में, कि दोनों कंट्री के बीच में जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वो प्रॉपरली डिलीनिएटेड नहीं है। समझ में आ रहा है? डिलीनिएटेड, ठीक है, डिलीनिएटेड नहीं है, सबसे पहले डिमार्केटेड नहीं है, डिमार्केटेड नहीं है। इसको लेकर क्या होता है, बड़ा कंफ्यूजन रहता है, है ना। और कई बार जो चाइनीज़ फोर्सेस होते हैं वो इंडिया में घुस जाते हैं और इंडियन फोर्सेस इंडिया चाइना में घुस जाते हैं, तो ये इशू रहता है, ठीक है। दूसरी बात, तीसरी बात क्या है, यहाँ पर वो लोग इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनाए हुए हैं, सर्विलेंस टेक्नोलॉजी भी लगाए हुए हैं, सर्विलेंस भी लगाए हुए हैं, ये भी एक प्रॉब्लमेटिक एस्पेक्ट है। तो भाई सोल्यूशन क्या है, इसकी वजह से बहुत बार जो है डिस्टर्बेंस क्रिएट हो जाता है। तो हमने इसके लिए सोल्यूशन क्या बनाया, सोल्यूशन बनाया क्या कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को लाइन ऑफ कंट्रोल बना देना चाहिए और मैप पर, मैप पर जो बाउंड्री है उसको प्रॉपरली डिमार्केट करना चाहिए, है ना सर, यही है ना आपका, है ना। एक तो पहला ये बताया इन्होंने, दूसरा इन्होंने बोला है कि बॉर्डर मीटिंग पॉइंट्स हैं उसके नंबर्स बढ़ाइए और उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ाइए। तीसरी बात इन्होंने क्या बोली आपके सामने जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्होंने बोला कि जो डिस्प्यूटेड जोन है उसको क्या करना चाहिए सर, डिस्प्यूटेड जोन को, डिस्प्यूटेड जोन को इन्होंने कहा है क्या कि इसको मतलब कि अनडिस्टर्ब्ड जोन बना देना चाहिए, है ना, नो मेंस एरिया बना देना चाहिए, नो मेंस जोन बना देना चाहिए, तो नो एंट्री जोन बना देना चाहिए कि कोई इसके अंदर नहीं जन बैठेगा, और कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर लेने चाहिए। यही इन्होंने सॉल्यूशन दिया है। बहुत बढ़िया आर्टिकल है ये आपके एग्जाम के कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स लेने चाहिए। समझ में आ रहा है आपको? ठीक। अब आपको क्या बोल क्वेश्चन पूछ सकता है, बॉर्डर मैनेजमेंट एक इशू है पेपर थ्री में कि discuss the border management, border management, management issues in line of actual control, ठीक है, and measures for it, measures for it, 250 words, 115 marks. ठीक, चलिए आगे बढ़िए। हम्म, आगे बढ़ते हैं। अगला आर्टिकल है ट्रेजिक ट्रैक। अब ये सर देखिए इसका मामला क्या है, मैंने कल भी बताया था, आज जो ये बच्चे नहीं जानते हैं वो उनको बता दूं कि एक जगह है आ, आपका उड़ीसा में बालासोर नाम का, ठीक है, वहाँ पर एक ट्रेजिक ट्रेन एक्सीडेंट हुआ है जिसमें तीन ट्रेन्स का एक्सीडेंट हुआ है। उसका एक्सीडेंट कैसे हुआ है वो भी जान लीजिए। देखिए हुआ ये कि देखिए नॉर्मली क्या होता है कि दो तरह के ट्रैक होते हैं, एक ट्रैक जा रहा है और दो मेन ट्रैक होते हैं, ठीक है। कई बार क्या होता है कि तीन चार ट्रेनें आ जाती है ना, तो मेन ट्रैक से एक ट्रैक जाता है, इसको हम लोग कहते हैं लूप लाइन, ठीक।
ठीक, ये मेन ट्रैक है, मेन रूट, ये भी मेन रूट है, और ये लूप रूट, इसको लूप लाइन बोलते हैं। समझे बात को कि नहीं? अब एक तरफ से यशवंतपुर एक्सप्रेस जा रहा था और दूसरी तरफ से कोरोमंडल एक्सप्रेस जा रहा था, दो ट्रेनें जा रही थी, है ना। अब ध्यान सुनिएगा सर, तो जब ये एक ट्रेन जा रही थी तो उसमें क्या हुआ कि पता नहीं क्या सिग्नल जब ग्रीन हुआ तो इनको जब, जब भी सामने में सिग्नल ग्रीन होता है इसका मतलब फुल स्पीड से ड्राइवर को निकलना होता है। तो पता नहीं सिग्नल तो ग्रीन था लेकिन लाइन जो था वो लूप लाइन के लिए अरेंज था, मतलब सेट था। अब लूप लाइन में एक ऑलरेडी गुड्स ट्रेन था, आयरन ओर का गुड ट्रेन था जो कि ऑलरेडी वहाँ पे जो था स्टेशन था। तो क्या हुआ कि ग्रीन लाइन हुआ और जो लाइन था वो सेट था लूप लाइन के लिए, तो ट्रेन जो था वो ऐसे करके ऐसे चला गया और जाकर पैसेंजर ट्रेन से टकरा गया। जब पैसेंजर ट्रेन से टकराया तो वो फुल स्पीड में था, one twenty thirty kilometre per hour की स्पीड से, तो उसके कुछ पट कुछ जो डब्बे थे वो इस ट्रैक में आ गए। तो यहाँ से ऑलरेडी एक ट्रेन जा रहा था, तो वो क्या हुआ कि आखिरी के तीन डब्बे जो थे उस ट्रेन के भी लग गए यहाँ पर, तो तीन ट्रेन का यहाँ पे एक्सीडेंट हो गया। अब ये आर्टिकल क्या कह रहा है कि जो रेल एक्सीडेंट हुआ है बालासोर इन उड़ीसा में, ये कोलिजन हो रहा है थ्री ट्रेन्स का, ठीक है। इसे ट्रेजिक रिमाइंडर कि इंडिया को अब कवच सिस्टम की तरफ जाना चाहिए। समझ में आ रहा है आपको कि नहीं? इंडिया को क्या किस पे जाना चाहिए? कवच सिस्टम की तरफ जाना चाहिए, ठीक। कवच सिस्टम क्या होता है भाई? कवच सिस्टम जो होता है वो लेवल फोर की सिक्योरिटी मेजर है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए, मतलब इंडिया के लिए। उसके तहत क्या होगा कि अगर मान लीजिए दो ट्रेनें एक ट्रैक पर आ जाए, समझ में आ रहा है, दो ट्रेनें अगर एक ट्रैक पे भी आ जाते हैं, in that case self braking system work करेगा और दोनों रुक जाएंगे। लेकिन इस एक्सीडेंट को कवच भी नहीं रोक सकता था। मेरी बात को समझिए। देखिए, पटरी जो, जो ट्रैक होता है ना, ट्रैक के डायरेक्शन को कवन, कवच नहीं देखेगा, ट्रैक तो स्टेशन मास्टर ही देखेगा। समझ में आ गया आपको कि नहीं? अब मान लो कि कोई ट्रेन 130 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से निकल रहा है और वो लूप लाइन में अरेंज हो गया है, तो भाई वो कितनी जल्दी ब्रेक लगेगा कि वो रोक, रोक देगा भाई, उतना जगह ही नहीं, उतना टाइम ही नहीं है कि वो रोके। तो ये एक्सीडेंट कवच के से रुकने वाला नहीं था। फिलहाल कवच सिस्टम हमें इंट्रोड्यूस कर देना चाहिए क्योंकि उसमें सेल्फ ब्रेकिंग मैकेनिज्म होता है, लोकोमोटिव और स्टेशन मास्टर के बीच में रेडियो फ्रिक्वेंसी वेव से भी जो है कम्युनिकेशन भी हो सकता है। तो ये सारी बातें कवच सिस्टम को इंट्रोड्यूस करने की बात की गई है। पर ये आर्टिकल क्या कह रहा है कि देखिए, हमारा ज़्यादातर ट्रेन में ध्यान जो है एमिनिटीज़ को लेकर है। जब भी कोई बोर्ड मीटिंग होती है तो हम लोग जो है वंदे भारत, भारत एक्सप्रेस कितना खुल गया, कौन से स्टेशन वाईफाई हो गए, कौन से में कौन सा टॉयलेट साफ है कि नहीं, इन सब पे बात करते हैं। पर we never discuss about the safety. Safety is paramount. समझ में आ गया आपको? अगर रेलवे को सस्टेन करना है तो सेफ्टी पैरामाउंट है। एक बात तो ये ध्यान रखना पड़ेगा। दूसरी बात आपको ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि ट्रेन इंफ्रास्ट्रक्चर, देखिए रेलवे को आप बिजनेस प्रिंसिपल्स पे चलाइए, पर रेलवे में और इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है हर तरीके से, समझ में आ रहा है। किसी भी तरीके से आप ये नहीं कह सकते कि हमने रेलवे चला दिया और, और उससे जो प्रॉफिट आएगा उतना ही हम इसमें पैसा देंगे, नहीं, आप इन्वेस्टमेंट करिए, समझ में आ रहा है। रेलवे की सेवा की तरह देखिए आप। एक और बात इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट आपके सामने इन्होंने कहा कि ये एक्सीडेंट जो हुआ है ये मिस सिग्नलिंग के वजह से हुआ है और शॉर्टकट टेक्निक अपनाने की वजह से हुआ है। अब ये देखो इन्होंने बोला है क्या कि शॉर्टकट टेक्निक क्या होता है। शॉर्टकट टेक्निक कहने का मतलब ये हुआ है कि कई बार क्या होता है ना, सिस्टमिक फेलियर होता है, चीज़ें इलेक्ट्रॉनिक होती हैं, ठीक है, सिस्टम फेलियर हो गया। अब सामने वाले मेंटेनेंस टीम ने कहा स्टेशन मास्टर की यार जब चला लो थोड़े बहुत, तो वो क्या करते हैं वायर को इधर उधर छेड़छाड़ करके जो है किसी तरीके से लाइन क्लियर करके भेज देते हैं ट्रेन को। ये समझते नहीं है कि इस चक्कर में कोई बहुत सारी गड़बड़ियाँ हो सकती हैं, समझ में आ रहा है। अभी तक तो ये देखने को मिला, हालांकि कुछ लोग कह रहे हैं सेबोटाज हो सकता है, कुछ लोगों ने कहा कि हो सकता है किसी ने डैमेज कर दिया लाइन को, तो अभी रीज़न क्लियर नहीं है। लेकिन एक चीज़ तो सही है कि आ, मतलब कि किसी भी तरह का इस टाइप का ह्यूमन एरर को हर तरीके से हटाना चाहिए और immediate corrective action system faults में लेने की ज़रूरत है, समझ में आ रहा है, ये ध्यान रखिए। लोग कह रहे हैं कि रेलवे मिनिस्टर को रिज़ाइन मार देना चाहिए। मैं ये बोलता हूँ कि सर रेलवे मिनिस्टर की रिज़ाइन मारने से थोड़ी ना ये प्रॉब्लम सॉल्व होने वाला है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक। तो इन्होंने यही बात कहा है कि अगर रेलवे में आपको सबसे ज़्यादा अगर किसी चीज़ में ध्यान देने की ज़रूरत है तो वो है सेफ्टी। सेफ्टी पे ध्यान अगर आप देते हैं तो काफ़ी काम आपका हो जाने वाला है। इसके अलावा dealing with the deep fakes, ये इशू मैं आपको बताता हूँ क्या है। डीप फेक क्या होता है। डीप फेक का मतलब होता है कि ऐसा आपने डिजिटल इमेज और या वीडियो बनाया जिससे पता ही नहीं चलता है कि वेदर ये वीडियो रियल है या फेक है, इसे डीप फेक्स कहते हैं। अभी रिसेंटली ये हुआ कि आप जब ये रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अगेंस्ट, जो उसके प्रेसिडेंट के अगेंस्ट जो प्रोटेस्ट चल रहा था रेसलर्स का, उसमें क्या हुआ कि कुछ रेसलर्स को पकड़ के पुलिस लेके जा रही थी, तो कुछ रेसलर्स ने उसका एक सेल्फी खींचा, तो सेल्फी में बहुत दुखी थे रेसलर, लेकिन डीप फेक की मदद से दिखा दिया कि वो लोग हंस रहे हैं, समझ रहे हो बात हो कि नहीं। तो ये इंटेंशन दिखाता है कि डीप फेक बनाने का क्या इंटेंशन है, समझ में आ रहा है आपकी नहीं, मैलिशियस इंटेंट है। तो यही बताने की कोशिश करें कि डीप फेक जो है इसको बहुत रेगुलेट करने की ज़रूरत है। चाइना ने तो इसे बैन भी कर दिया है, लेकिन आ, मतलब इसमें ऐसा नहीं है कि सारी चीज़ें गड़बड़ी ही हैं, समझ रहे हो। इसके कुछ पॉजिटिव एस्पेक्ट्स भी हैं, निगेटिव एस्पेक्ट तो हैं, किसी का वीडियो बना दे रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले दिखाया ओबामा जो है वो गाली दे रहे हैं ट्रंप को, तो डीप फेक में तो वो चीज़ें दिखती हैं सामने, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसके कुछ बेनिफिट नहीं है, ऐसा नहीं है। बहुत सारे जैसे वॉइस क्लोनिंग इनिशिएटिव शुरू हुआ है, किसी बच्चे ने रिसेंटली अपना जो है वॉइस खो दिया, तो उसके वॉइस क्लोनिंग हम लोग कर सकते हैं। इसके अलावा जो है आप जो है आपकी पढ़ाई में मदद हो सकता है, आपके जैसे हिस्ट्री सब्जेक्ट है उसको रीफ्रेम करने में आपकी मदद कर सकता है डीप फेक। लेकिन जब अगर कोई टेक्नोलॉजी आता है तो टेक्नोलॉजी के साथ हमें बहुत सारी चीज़ निगेटिव भी आते हैं, समझ में आ रहा है। देखिए न्यूक्लियर एनर्जी जब आया था तो ऐसा नहीं है कि सब कुछ पॉजिटिव ही है, न्यूक्लियर एनर्जी से रिएक्टर भी बनता है और न्यूक्लियर एनर्जी से बॉम्ब भी बनता है। तो आपको समझना है कि आप किस पर ज़्यादा एम्फसाइज कर रहे हैं, रिएक्टर पे कर रहे हैं या बॉम्ब पे कर रहे हैं। तो वही चीज़ आपको समझने की जरूरत है कि चाइना की तरह रेगुलेट करना, चाइना की तरह बैन कर देना चाहिए डीपफेक को कि रेगुलेट करने की ज़रूरत है, क्या करने की ज़रूरत है, ये हमारे लिए अभी सोचने की बात है। What is affecting trade momentum? देखिए ट्रेड ऐसा पाया गया है कि एक्सपोर्ट श्रंक हुआ है 20.7% ईयर एंड ईयर बेसिस पर, समझ में आ गया आपको। इंपोर्ट भी फेल हुआ है, इसके बहुत कारण है। वर्ल्ड स्लो डाउन में चल रहा है, रशिया यूक्रेन क्राइसिस है, समझ में आ गया। कमोडिटीज़ बहुत महंगे हो गए हैं, फूड प्रोडक्ट और फ्यूल बहुत महंगा हो गया, इसकी वजह से लोग क्या होते हैं फूड और फ्यूल में बहुत ज़्यादा खर्चा कर रहे हैं तो अदर प्रोडक्ट में खर्चा नहीं करेंगे। भाई आपके पास सौ रुपया है, अस्सी रुपया आपका फूड एंड फ्यूल में ही खर्चा हो जा रहा है, तो आपके पास कितना पैसा है जो आप अदर प्रोडक्ट को लोगे। तो इसी वजह से क्या हो रहा है ना कि कई सारे चीज़ें जो हैं बहुत मतलब हमारा जो ओवरऑल इंपोर्ट एक्सपोर्ट दोनों जो है वो श्रंक हुआ है। यही इस आर्टिकल में बताने की जरूरत, बताने की कोशिश की गई है डिफरेंट डिफरेंट एंगल के पर्सपेक्टिव से, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा the decade long search for a rare Higgs boson decay continues. अभी इसमें क्या है कि ऐसा पता चला है क्या कि जो हिग्स बोसन क्या होता है, पहले ये समझने की जरूरत है। ये बताइए, इलेक्ट्रॉन मासलेस होता है, प्रोटॉन में मास होता है, न्यूट्रॉन में और भी ज़्यादा होता है, ये कैसे प्रूफ होता है? हिग्स बोसन से। देखिए इलेक्ट्रॉन जो पार्टिकल जितना ज़्यादा हिग्स बोसोन, बोसोन एक तरह का फील्ड मतलब फोर्स को कहते हैं, हिग्स एक तरह का फील्ड है, जो बॉडी जितना ज़्यादा हिग्स बोसोन से इंटर इंटरेक्ट करेगी उतना ही ज़्यादा जो है उसका मास होगा, समझ में आया? इसीलिए इसे गॉड पार्टिकल भी कहते हैं। मान लो कि दुनिया में मास ही ना होता, ग्रेविटी ही ना होता, तो फिर ये दुनिया होती क्या? थोड़ा दिमाग लगाइए सर, इसलिए इसे गॉड पार्टिकल कहा जाता है। जो जितना ज़्यादा हिग्स बोसोन से इंटरेक्ट करेगा उसका मास उतना ही ज़्यादा होगा। अब इन्होंने क्या कहा है कि हिग्स बोसोन का भी डिके हुआ है और इन्होंने एक जेड बोसोन पार्टिकल निकाला है, समझ रहे हो। तो अब इससे हमें ना काफ़ी कुछ पता चल रहा है कि हिग्स बोसोन के नेचर के बारे में मालूम हमें चल रहा है। ये फ्यूचर डार्क मैटर और अदर ऐसे यूनिवर्स की चीज़ें जिससे हमें उतना ज़्यादा पता नहीं चलता है, उसके बारे में आ, जैसे जिस चीज़ के बारे में हमें ज़्यादा अवेयरनेस नहीं है, यूनिवर्स के फॉर्मेशन के बारे में हमें इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं है, इससे हमें काफ़ी नॉलेज हो सकता है, समझ में आ रहा है। This is all for today. देखिए सर, हमारा जो एडिटोरियल एनालिसिस होता है उसमें हम लोग, देखिए सर आप कितनी चीज़ें हम लोग कवर करते हैं। एडिटोरियल को मैं पढ़ता भी हूँ, कई बार जो इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं उसमें पॉइंट टू बी नोटेड भी बताता हूँ, क्वेश्चन भी देता हूँ, आप उस पर आंसर भी लिखिए। और डीएनए का जो कमेंट सेक्शन है, जो आपका, जो आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, उसमें आप देखिएगा तो उसमें मैंने लिंक भी शेयर कर रखा है डीएनए के Telegram Channel का। अच्छा, मैंने जो कोर्सेस हैं वो टेली वो जो है वो आपका ProFound IAS के ऐप पर है, तो उस ऐप पर आप जाइएगा अगर, तो उस पर आपको सारे कोर्सेज फिर मिल जाएंगे। उस ऐप का लिंक जो है मैंने कमेंट सेक्शन में दे रखा है, कोर्सेज के लिंक भी मैंने कमेंट सेक्शन में, आप डायरेक्टली कोर्सेज में कम, कमेंट सेक्शन के लिंक पर अगर क्लिक करेंगे तो आप वहाँ पे पहुँच जाएंगे। समझ में आ रहा है आपको? अगर आपको UPSC की प्रिपरेशन करनी है, समझ में आ रहा है, मैं ये नहीं कहता हूँ कि I am the best, मैं ये ज़रूर कहता हूँ कि मैं इतनी मेहनत आपसे ज़रूर करवा दूंगा कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मुझे आपको विद्वान नहीं बनाना है, मुझे आपको एग्ज़ाम क्लियर करवाना है। समझ में आ रहा है? क्योंकि हम जब मेहनत करते हैं तो हमारे लिए मेहनत ही सबसे बड़ी पूंजी है। हम बच्चों के साथ मेहनत करते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट सेक्शन में बताएं कि जो मैंने क्वेश्चंस दिए हैं वो चीज़ें आ, मतलब कि उसका क्या आपके, आपके हिसाब से आंसर होगा। इसके अलावा आप आंसर भी लिखें जो मैंने क्वेश्चंस दिए हैं डीएनए में। और एट the same time अगर किसी भी तरह का और आर्टिकल चाहिए होता तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आप जो है क्या चीज़ें चेंजेस चाहते हैं। इसके अलावा आप ProFound IAS का Telegram Channel भी ज्वाइन कर सकते हैं, मुझसे एकेडमिक पॉइंट भी डिस्कस कर सकते हैं, आप मुझसे डायरेक्टली बात भी कर सकते हैं ProFound IAS के थ्रू। समझ में आ रहा है? ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। आपको मेरे कॉन्टैक्ट्स, मेरे नंबर, मेरा जीमेल आईडी सब कुछ आपको मिल जाएगा नीचे कमेंट सेक्शन वो डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में, ठीक है। आप अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you all of you, bye bye.